नमस्कार, मैं हूं प्रवीण परमार और इस समय आप देख रहे हैं Radio Veritas Asia की Hindi Service. कलीसियाई समाचारों में आप सभी का स्वागत है। तो आइए सबसे पहले जानते हैं आज के मुख्य समाचार। आज के मुख्य समाचार कुछ इस प्रकार हैं। पोप ने युद्धग्रस्त देशों के लिए ओलंपिक युद्ध विराम की अपील की। कार्डिनल परोलिन यूक्रेन की यात्रा पर। चर्च के नेता धर्म युद्ध विवाद को शांत करने के लिए संघर्ष कर रहे हैं। पुरोहित ने स्कूल फीस घोटाले में फिर से जमानत मांगी। उत्तर प्रदेश में ट्रेन से पटरी से उतरने से दो लोगों की मौत, 35 घायल। इंटीग्रल इकोलॉजी पर कारितास एशिया की क्षेत्रीय कार्यशाला। मणिपुर में जनजातीय समूह अलग संघीय क्षेत्र की मांग कर रहे हैं। अब जानते हैं समाचार विस्तार से। पोप ने युद्धग्रस्त देशों के लिए ओलंपिक युद्ध विराम की अपील की। पोप फ्रांसिस ने अपनी इच्छा व्यक्त की है कि आगामी ओलंपिक और पैरालंपिक खेल चल रहे युद्ध क्षेत्रों में युद्ध विराम स्थापित करने का अवसर प्रदान करेंगे और एथलीट शांति के दूत बनेंगे। देवदूत प्रार्थना के उपरांत पोप ने आगामी ओलंपिक खेल के लिए सभी खिलाड़ियों, खेल के आयोजकों एवं खेल से जुड़े सभी लोगों को शुभकामनाएं दी। उन्होंने कहा, प्यारे भाइयों और बहनों, इस सप्ताह पेरिस ओलंपिक खेल शुरू होंगे, उसके बाद पैरालंपिक खेल होंगे। खेल में एक महान सामाजिक शक्ति भी होती है जो विभिन्न संस्कृतियों के लोगों को शांतिपूर्वक एकजुट करने में सक्षम है। मुझे उम्मीद है कि यह आयोजन उस समावेशी दुनिया का प्रतीक बनेगा जिसे हम बनाना चाहते हैं और एथलीट अपनी खेल संबंधी गवाही के साथ शांति के संदेशवाहक और युवाओं के लिए उपयुक्त मॉडल है। विशेष रूप से प्राचीन परंपरा के अनुसार ओलंपिक युद्धों में युद्ध विराम स्थापित करने का एक अवसर है जो शांति के लिए एक सच्ची इच्छा को प्रदर्शित करता है। कार्डिनल परोलिन यूक्रेन की यात्रा पर। वाटिकन राज्य सचिव कार्डिनल पियोत्रो परोलिन 19 से 24 जुलाई तक यूक्रेन की यात्रा पर है। वे यूक्रेन के लातिनी रीति के कैथोलिकों के तीर्थ यात्रा समारोह में बर्देक्यू के मरियम तीर्थ पर क्रिस्त याग अर्पित करेंगे। वाटिकन राज्य सचिव कार्डिनल पियोत्रो परोलिन की यूक्रेन यात्रा शुक्रवार 19 जुलाई से शुरू हुई, जो यात्रा बेर्देक्यू के मरियम तीर्थ स्थल पर आयोजित यूक्रेनी लातिनी रीति के कैथोलिकों की तीर्थ यात्रा के समापन समारोह के लिए वाटिकन के विशेष दूत के रूप में उनकी नियुक्ति के बाद हो रही है। रूसी आक्रमण की शुरुआत के बाद से पूर्वी यूरोपीय देश में कार्डिनल की यह पहली यात्रा है, जो 24 जुलाई को समाप्त होने वाली है।
चर्च के नेता धर्म युद्ध विवाद को शांत करने के लिए संघर्ष कर रहे हैं। पंजाब राज्य में अज्ञात पास्टरों द्वारा सिखों को धर्म युद्ध कहे जाने पर आपत्ति जताने के बाद चर्च के नेताओं ने सिख धर्म के शीर्ष नेताओं से मुलाकात की है। पास्टरों ने कथित तौर पर राज्य के ईसाइयों पर हमलों की एक श्रृंखला के बाद सिख समुदाय के सदस्यों को धर्म युद्ध कहा, जिन पर जबरन धर्मांतरण का आरोप लगाया गया था। पंजाब की आबादी में ईसाइयों की हिस्सेदारी 10 प्रतिशत है। पंजाब राज्य में जालंधर धर्म प्रांत के प्रेरित प्रशासक बिशप एग्नेलो रुफिनो ग्रेसियस ने 18 जुलाई को बताया, कुछ अज्ञात पास्टरों ने कथित तौर पर उनके लिए धर्म युद्ध शब्द का प्रयोग किया है। यह दर्दनाक और दुर्भाग्यपूर्ण है। धर्माध्यक्ष ने कहा कि उनका वर्षों से सिखों के साथ अच्छा तालमेल रहा है और उन्हें शायद ही कभी किसी समस्या का सामना करना पड़ा हो। पुरोहित ने स्कूल फीस घोटाले में फिर से जमानत मांगी। मध्य प्रदेश में कथित स्कूल फीस घोटाले में शामिल होने के कारण जेल में बंद एक कैथोलिक पुरोहित ने 18 जुलाई को दूसरी बार जमानत याचिका दायर की। जबलपुर डायसिस के फादर अब्राहम ने मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की मुख्य पीठ के समक्ष दूसरी अपील दायर की है, जिसमें उसी न्यायालय के आदेश को चुनौती दी गई है, जिसने 12 जुलाई को उनकी याचिका खारिज कर दी थी। पुरोहित उन 22 लोगों में शामिल है जिन्हें 27 मई को गिरफ्तार किया गया था, जब सरकार ने उन पर स्कूल फीस घोटाले में भूमिका का आरोप लगाया था, जिसमें डायसिस द्वारा संचालित तीन स्कूल और जबलपुर में चर्च ऑफ नॉर्थ इंडिया द्वारा संचालित पाँच स्कूल शामिल हैं। जबलपुर डायसिस के vicar general father Davis George ने 19 जुलाई को बताया, हमने कथित फीस घोटाले के सिलसिले में जेल में बंद फादर थजाथेदाथु और हमारे स्कूल के कुछ कर्मचारियों की रिहाई के लिए उच्च न्यायालय में दूसरी अपील दायर की। न्यायमूर्ति मनिंदर एस भट्टी की एकल पीठ ने फादर थजादेथातु और जबलपुर के सीएनआई बिशप अजय कुमार जेम्स सहित तेरह लोगों की अपील खारिज कर दी है। फादर जॉर्ज ने कहा, दूसरी अपील एकल न्यायाधीश के बजाय खंडपीठ द्वारा सुनी जाएगी। हमें उम्मीद है कि इस बार हमें न्याय मिलेगा। उत्तर प्रदेश में ट्रेन के पटरी से उतरने से दो लोगों की मौत, 35 घायल। 18 जुलाई को एक यात्री ट्रेन पटरी से उतर गई और उसके कई डब्बे पलट गए, जिसमें कम से कम दो लोगों की मौत हो गई और अन्य 35 घायल हो गए, जबकि बचाव और राहत कार्य जारी है। भारत का रेलवे नेटवर्क विशाल देश में यात्रा का मुख्य साधन है, लेकिन यह खराब वित्त पोषित और अक्सर घातक दुर्घटनाएँ होती है। 2640 किलोमीटर तक चलने वाली 22 डब्बों वाली चंडीगढ़ डिब्रूगढ़ एक्सप्रेस अयोध्या के पास दोपहर ढाई बजे पटरी से उतर गई। रेलवे के प्रवक्ता पंकज कुमार सिंह ने बताया, दो लोगों की मौत हो गई है। उत्तर प्रदेश राज्य राहत आयुक्त नवीन कुमार ने बताया कि अन्य 35 लोग घायल हुए हैं, जिनमें से तीन गंभीर रूप से घायल हैं। उन्होंने कहा कि बचाव अभियान समाप्त हो गया है और ट्रेन के अंदर कोई नहीं फंसा है। घटना का कारण तुरंत स्पष्ट नहीं हो पाया है।
इंटीग्रल इकोलॉजी पर कारितास एशिया की क्षेत्रीय कार्यशाला। कारितास एशिया ने 16 से 18 जुलाई को इंटीग्रल इकोलॉजी पर एक क्षेत्रीय कार्यशाला आयोजित की, जिसमें एशिया भर के 28 प्रतिभागी शामिल हुए। इस कार्यक्रम में जलवायु लचीलापन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से जमीनी स्तर पर किए जाने वाले हस्तक्षेपों पर प्रकाश डाला गया, जो पोप फ्रांसिस के विश्व पत्र लोदातो सी के साथ संरेखित है, जो पारिस्थितिक, सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक और आध्यात्मिक आयामों के परस्पर संबंध पर जोर देता है। अपने उद्घाटन भाषण में कारितास एशिया के क्षेत्रीय समन्वयक सुश्री मुंगरेफी सिमरे ने मानवता और पर्यावरण के बीच आध्यात्मिक संबंध पर जोर दिया। उन्होंने इंटीग्रल इकोलॉजी का आह्वान किया, प्रतिभागियों से पर्यावरण और एक दूसरे के साथ हमारे संबंधों के आध्यात्मिक आयामों को पहचानने का आग्रह किया। मणिपुर में जनजातीय समूह अलग संघीय क्षेत्र की मांग कर रहे हैं। संघर्षग्रस्त मणिपुर में एक जनजातीय निकाय ने भारत सरकार से उन क्षेत्रों को संघीय क्षेत्र का दर्जा देने का आग्रह किया है, जहां आदिवासी कुकी जो जनजाति लोग रहते हैं, जिन्होंने बहुसंख्य मैतेई समुदाय के हाथों उनका निरंतर जातीय सफाया करने का आरोप लगाया है। मणिपुर में आदिवासी जनजातीय नेताओं के मंच ने संघीय गृह मंत्री अमित शाह को संबोधित एक खुले पत्र में सरकार से भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनचालीस ए के तहत कुकी जो समुदाय के लिए एक विधायिका के साथ एक संघीय क्षेत्र बनाने में तेजी लाने की अपील की। अनुच्छेद दो सौ उनचालीस ए में नई दिल्ली से सीधे प्रशासित कुछ संघीय क्षेत्रों के लिए एक स्थानीय विधायिका, मंत्रिपरिषद या दोनों के निर्माण का प्रावधान है। इसी के साथ आज के कलीसियाई समाचार समाप्त हुए। मुझे यानी प्रवीण परमार को दीजिए इजाज़त। अगली बार फिर मुलाकात होगी नई खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।
Radio Veritas Asia आपके लिए लेकर आए हैं RVA mobile app. RVA mobile app पर हमारे विभिन्न प्रकार के कार्यक्रमों का लाभ लें, हमसे जुड़ें और एशियाई ईसाइयत की आवाज़ का हिस्सा बने। आज ही ऐप स्टोर एवं प्ले स्टोर से RVA मोबाइल ऐप डाउनलोड करें।